तीन अविनाश, श्री अविनाश।
question संख्या 342।
अध्यक्ष महोदय, खंड एक, मंडल में पंजीकृत श्रमिक अथवा श्रमिक के आश्रित द्वारा सिलिकोसिस सहायता आवेदन करने पर ही योजना के प्रावधानों के अनुसार पात्रता पाए जाने पर सहायता राशि दी जाती है। विभाग द्वारा पंजीकृत श्रमिक के सिलिकोसिस होने का रिकॉर्ड संधारित नहीं किया जाता है। विधानसभा क्षेत्र जैतारण में विगत दो वर्ष एक एक उन्नीस से इकतीस बारह दो हज़ार बीस के दौरान मंडल की सिलिकोसिस सहायता योजना के अंतर्गत बत्तीस पीड़ित हिताधिकारियों को व पाँच प्रकरणों में मृत्यु उपरांत आश्रितों को कुल अठहत्तर लाख रुपए की सहायता दी जा चुकी है। संख्या विवरण परिशिष्ट एक पर संलग्न है। खंड दो, विगत दो वर्षों में पाली जिले में दिनांक 25 जनवरी 2019, 10 मार्च 2019 व 24 दो 2020 को सिलिकोसिस का पता लगाने हेतु स्वास्थ्य जांच शिविर आयोजित किए गए हैं। श्रम विभाग द्वारा श्रमिकों को डस्ट मास्क व अन्य सुविधा उपकरण उपलब्ध नहीं कराए जाते हैं।
माननीय अध्यक्ष महोदय, मैं आपके माध्यम से माननीय मंत्री महोदय से जानना चाहता हूं कि सिलिकोसिस बीमारी से पीड़ित या मृत व्यक्तियों को राजस्थान सरकार द्वारा वर्तमान में किस-किस प्रकार की सहायता दी जा रही है और सिलिकोसिस बीमारी की इन सहायता को प्राप्त करने के लिए उसकी पात्रता क्या है, इसका विवरण बताएं। और दूसरा, सिलिकोसिस बीमारी हेतु आपने मुझे खंड दो में जो उत्तर दिया उसमें आपके पास में सतहत्तर
सदस्य प्रश्न बी रेलेवेंट टू प्रश्न, don't be रेलेवेंट, अलग क्वेश्चन हो जाता है।
ये यही पूछ रहा हूं, यही पूछ रहा हूं, यही पूछ रहा हूं।
बी रेलेवेंट टू प्रश्न, भुगतान के संबंध में ये पूछा है।
सतहत्तर आवेदन खंड दो में, खंड दो में आपने मुझे बताया कि आपके पास में सतहत्तर आवेदन प्राप्त हुए, उसमें से आपने सैंतीस को स्वीकृत किया और चालीस को किन आधार पर रिजेक्ट किया, यह भी मैं जानना चाहता हूं।
माननीय अध्यक्ष महोदय, पहले तो मैं माननीय सदस्य का जो पहला खंड का जो जवाब है कि इसके अंदर कोई भी हिताधिकारी श्रमिक सिलिकोसिस पीड़ित होने की संभावना पर राजस्थान सिलिकोसिस पोर्टल पर प्रमाणीकरण हेतु आवेदन करता है। उसके पश्चात उसको प्रारंभिक स्वास्थ्य जांच हेतु सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र जाना होता है और सिलिकोसिस की संभावना होने पर उसे जिला न्यूमोकोनियोसिस बोर्ड की प्रमाणीकरण हेतु रेफर किया जाता है और सिलिकोसिस प्रमाणित होने पर श्रमिक का आवेदन जिला अधिकारी या नोडल सिलिकोसिस अधिकारी जो कि एडीएम होता है उसके यहाँ ऑनलाइन भेज दिया जाता है और जिला नोडल विभाग को प्रकरण को खनन या मंडल हिताधिकारी होने के अनुसार खान या श्रम विभाग को भेजा जाता है। श्रम विभाग के प्रकरण जिला श्रम अधिकारी के द्वारा सत्यापित होने के उपरांत सहायता राशि सीधे हिताधिकारी के बैंक खाते में दी जाती है और कोई भी इसके लिए अपील करना चाहे तो वो अपील भी कर सकता है। इसके अंदर जो सहायता दी, दी जा रही है, इसके अंदर दो विभाग सहायता दे रहे हैं, खान विभाग और एक श्रम विभाग। जो हमारे बोर्ड का मेंबर होता है उसको जैसे ही ये पता चलता है सिलिकोसिस है तो उसको तीन लाख रुपए और मृत्यु उपरांत उसको दो लाख रुपए ये दिए जाते हैं। इसी प्रकार से खनन विभाग के द्वारा भी उसको पाँच लाख रुपए की सहायता दी जाती है। पहली बार ऐसा हुआ है कि 2019 के अंदर माननीय मुख्यमंत्री जी ने सिलिकोसिस नीति की भी घोषणा की थी जो बनाई गई है और जो लागू की गई है। दूसरा मैं बताना चाहूँगा कि इनके जो पीड़ित परिवार हैं उनको अन्य सहायता के लिए भी पंद्रह सौ रुपये प्रति माह की पेंशन, सिलिकोसिस विधवा पेंशन, बच्चों के लिए पालनहार योजना, निःशुल्क चिकित्सा सुविधा और अन्य राजकीय कल्याणकारी योजनाओं का भी लाभ समाज कल्याण के द्वारा दिया जाता है। दूसरा जो आपने पूछा है कि जो कैंसिल हुए हैं, कैंसिल का कारण ये होता है क्योंकि इसके अंदर प्रमाणित होना जरूरी है। आप जैसे ही कोई भी श्रमिक उसके अंदर अप्लाई करता है कि वो सिलिकोसिस के अंदर, तो उसके बाद हमारा डॉक्टर है, बोर्ड बना हुआ है, वहां पे उसका सिलिकोसिस प्रमाणित होना जरूरी है। अगर डॉक्टर लिख के देगा सिलिकोसिस है तो उसको हम भुगतान करते हैं। दूसरा, वो हमारे भवन निर्माण शर्मा श्रमिक भी होना जरूरी है, ये नहीं है। इसके अंदर भी माननीय अध्यक्ष महोदय मैं निवेदन करना चाहूँगा कि हमारे विभाग के द्वारा सिर्फ जो बोर्ड का अगर मेंबर है तो ही उसको सिलिकोसिस की सहायता दी जाएगी। अगर कोई अन्य व्यक्ति इसके अंदर अप्लाई करेगा तो फिर उसका फॉर्म रिजेक्ट होगा।
महोदय, आपने खंड एक में जिस प्रकार से उत्तर दिया कि विभाग द्वारा पंजीकृत श्रमिक के सिलिकोसिस होने का रिकॉर्ड संधारित नहीं किया जाता है, और दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि राज्य सरकार द्वारा तीन लाख रुपए, पांच लाख रुपए, पंद्रह सौ खान विभाग और श्रमिक विभाग द्वारा दिया जाता है। जब आपके पास में रिकॉर्ड ही संधारित नहीं होगा तो ये सारी सुविधाएं जो आप दे रहे हैं वो उसको श्रमिक को किस आधार पर दी जाएगी? एक दूसरा कि आपने खंड दो में मुझे उत्तर दिया कि मैंने पूछा कि विगत दो वर्ष में उक्त विधानसभा क्षेत्र जैतारण में उक्त बीमारी की रोकथाम के लिए क्या-क्या उपाय किए गए। आपने उत्तर में यह कहा कि विगत दो वर्षों में पाली जिले में दिनांक पच्चीस एक दो हजार उन्नीस, दस तीन दो हजार उन्नीस, चौबीस दो दो हजार बीस को सिलिकोसिस का पता लगाने हेतु स्वास्थ्य जांच शिविर आयोजित किए गए। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि विगत दो वर्षों में आपने जैतारण विधानसभा क्षेत्र के अंदर इस प्रकार के कितने आयोजित, कैंप आयोजित किए, उसका कारण मैं ये आदम ये कहना किस लिए कहना चाहता, उसका कारण कब कब आयोजित किए और भविष्य में आप क्या इस प्रकार के कैंप आयोजित करने का विचार रखते हैं क्या?
मान्य मान्य प्रश्न हो गया मान्य एक्सप्रेशन मान्य मान्य प्लीज आप प्रश्न हो गया। विधानसभा क्षेत्र बात हो गया विधानसभा क्षेत्र।
माननीय अध्यक्ष महोदय, जैसा कि आपने रिकॉर्ड संधारण का कहा है, मैं वही चीज कह रहा हूं, हम रिकॉर्ड संधारण नहीं करते हैं। किसी के सिलिकोसिस है तो वो अप्लाई करता है, हमारी तरफ से कोई संधारण उसका अलग से नहीं करवाया जाता है।
मान्य रोहित जी बेटा प्लीज यह आवाज आती है।
अगर हमारे यहाँ पे कोई अप्लाई करेगा तो निश्चित तौर पर वो ऑन रिकॉर्ड आ जाएगा। हम जाके अप्लाई नहीं करवाते हैं कि भाई आप, हम चिन्हित नहीं करते हैं।
श्रमिक आएगा कि उसको सिलिकोसिस है तो उसका रिकॉर्ड संधारित होता है, हम नहीं करते हैं, एक नंबर बात। दूसरा, आपने जो पूछा है कि आपके यहाँ पे, क्योंकि ये जो कैंप जो हैं हम जिला हेडक्वार्टर पे लगाते हैं, इसमें विधानसभा वाइज लगाने का प्रावधान नहीं है, फिर भी अगर माननीय सदस्य कहेंगे तो आपके जैतारण में कैंप लग जाएगा। दूसरी बात मैं कहना चाहूँगा कि आपके यहाँ पे प्रॉपर वहाँ पे जैतारण में इस प्रकार के श्रमिक नहीं है जहाँ पे उनको सिलिकोसिस बीमारी होती हो, वो लोग आसपास के इलाके में काम करने जाते हैं, वहाँ से ही होती है, इसलिए आप कहेंगे तो आपके यहाँ भी कैंप लगा दूंगा। दूसरा मैं कहना चाहूँगा माननीय अध्यक्ष महोदय, इसके अंदर जो हमारा दूसरा विभाग है कारखाना एवं बॉयलर विभाग, वो इस प्रकार के अवेयरनेस कार्यक्रम वो भी करता रहता है और उनके द्वारा भी तीन कैंप पाली में अलग से उनके द्वारा भी लगाए गए हैं। और माननीय सदस्य अगर कहेंगे तो हम निश्चित तौर पर आपके यहाँ पे कैंप लगवा के श्रमिकों को राहत देंगे।
अगला प्रश्न मदन प्रजापत।